दोस्तो ट्रेड एक्सपोर्ट भी फिल्म को लेकर बहुत जादा एक्साइटेड है और ट्रेड एक्सपोर्ट ने फिल्म की ओपनिंग डे कलेक्शन्स बंपर बताया है क्या कहा है ट्रोड एक्सपोर्ट ने इस फिल्म की उपनिंग कलेक्शनर्स को लेकर आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दोस्तो बहुत कमाल का नंबर आ रहा है तो आप इस वीडियो के आकड़ी तक बने रहिएगा बहुत सारी निउज इस वीडियो में आपको कबर करने वाला हूँ तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सिब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि ऐसे ही लेटेस निउज आपके लिए हम लेके आते रहते हैं दोस्तो फिल्म जो है साथ तारी को रिलेज होने वाली है फिल्म तकरीबन 300 करोड का है और फिल्म की जिस तरीके की एरवांस बुकिंग आवर सीज में चल लही है मैंने कल रिपोर्ट्स आपको दिखाये थे बहुत सांदार नमर आवर सीज से आ रहा है दोस्तो इंडिया में प्रोपर तरीके से अभी बुकिंग शुरू नहीं हुई है लेकिन कुछ सेलेक्टेड जगों पर ही बुकिंग शुरू हुआ और कुछ ही मिंटों में फुल हो गया जो कि मेरे स्क्रिन पर भी आप देख सकते हो एक भी सीट नहीं बचा हुआ है दोस्तो अगर ओकेपैंसी रिपोर्स की बात कर ली जाए तो जिस तरीके से अभी इंटरनेट पर हाइक देखा जा रहा है अप्रोक्स 95-96% के आसपास पहले दिन की ओकेपैंसी रहने वाली है पूरे देज भर में और कहीं कहीं तो पूरा का पूरा 100% की ओकेपैंसी जाने दोस्तो पिछली बार आपने देखा था पठान फिल्म को लेकर आपको काफी अरली मॉर्निंग में सो रखना परा था डेफिनेटली इस बार भी यही बताया जारहा है कि बहुत सारे सो को जो है अरली मॉर्निंग में रखा जाने वाला है और दोस्टो अभी अभी जस्ट खबर आई है कि सारू खान साहब जिन ब्रैंड को प्रमोट करते हैं उन ब्रैंड ने एक लाख टिकट खडी दिलिये हैं और ये तो अभी टिकट बूकिंग शुरू भी नहीं हुआ है उससे पहले ही एक लाख टिकट बूक हो गया है तो सोच सकते हैं कितनी बड़ी बात है अलाकि दोस्तों ट्रेड एक्सपोर्ट इस फिल्म को लेकर काफी जादा एक्साइटेड है और उनका भी कहना है कि इस फिल्म को पहले दिन 70 करोर रुपै की जो है उपनिंग मिलने वाली है सिर्फ हिंदी वर्जन में और इंडिया में 75 करोर के आसपास जो है निट कलेक्शन से रहने वाला है पहले दिन का अलाकि दोस्तों मैंने अपने स्क्रिन पर क्यार के का भी मैं एक ट्विट आपको दिखा रहा हूँ जब आप सोच सकते हैं कि हेटर्स जब आपकी तारीफ करने पर मजबूर हो जाए मतलब आप में कुछ ऐसा दम है जो आपने कर दिखाया है क्यार के ने भी कहा है कि 75 क्रोर के आज पास जो इस फिल्म का पहले दिन का बिजनस रहने वाला है तो सुच सकते हैं कि काफी बंपर ओपनिंग मिलने वाली है